Season three episode thirteen start होता है और हमें वॉल्टर और स्काइलर पहली बार उनका घर देखते हुए दिखते हैं। स्काइलर प्रेग्नेंट होती है, ये वॉल्टर जूनियर से वो प्रेग्नेंट हुई होती है। जब वॉल्टर घर देखता है तो उसे पूल वगैरह बहुत सब पसंद आते हैं, पर ये सिर्फ थ्री बेडरूम होता है। वॉल्टर बोलता है कि हमें कम से कम तीन बच्चे तो होंगे, तो इसलिए हमें फाइव बेडरूम्स का घर चाहिए। स्काइलर बोलती है कि यहाँ का नेबरहुड बहुत ही अच्छा है और ये हमारी प्राइस रेंज में है। वॉल्टर बोलता है कि हमें चांसेस लेना चाहिए, हम यंग हैं तो इसलिए हमें जो अफोर्ड भी ना हो ऐसा घर हम ले सकते हैं। यहाँ हमें वॉल्टर बहुत ही एक्सपेरिमेंटिंग, यंग और एक्साइटेड लग रहा है सब चीज़ों में। फिर से हम अब सीरीज़ के प्रेजेंट में आते हैं। वॉल्टर ने Gus के दो आदमियों को अब मार दिया है, तो इसलिए एक डेजर्ट में उनकी मीटिंग हो रही होती है। वॉल्टर ने बहुत ही दूर अपनी गाड़ी को पार्क की होती है, उनका स्पॉट ज़रा डेजर्ट में होता है। फिर माइक उसे कॉल कर कर बताता है कि तुम कार से उतरो और चलते चलते इधर आ जाओ। वॉल्टर बोलता है कि मेरे लाइफ का मुझे अश्योरेंस चाहिए। माइक बोलता है कि मैं तुम्हें अश्योर करता हूँ कि मैं तुम्हें यहाँ से भी मार सकता हूँ। फिर वॉल्टर चलने लग जाता है। Gus गाड़ी से निकलता है और Gus वॉल्टर से पूछता है कि क्या तुम्हारी बीमारी और भी बढ़ चुकी है, क्या तुम्हारा कैंसर और भी बढ़ चुका है? वॉल्टर बोलता है नहीं, ये सब ठीक है। Gus बोलता है तो ये तुमने क्यों किया? कोई भी आदमी जो अपने राइट माइंड में है वो ऐसी चीज़ नहीं करेगा। वॉल्टर फिर उसे समझाने की कोशिश करता है और बोलता है कि तुम्हारे आदमियों ने एक बच्चे को मार दिया था और वो मेरे पार्टनर को भी मारने वाले थे, इसलिए मुझे ये कदम उठाना पड़ा। Gus बोलता है कि ये मैं हैंडल कर सकता था। वॉल्टर बोलता है कि जेसी को लगा था कि तुमने ये ऑर्डर दिए होगे, यानी कि वो उसे अक्यूज़ कर रहा होता है। वॉल्टर बोलता है कि मैं उसे ओ करता था, अब उसके और मेरे बीच में कोई भी संबंध नहीं रहेंगे। वो उसे ये भी कहता है कि तुम्हें जेसी को छोड़ देना चाहिए। जेसी के पास इतने पैसे हैं, अगर वो हमेशा के लिए फिरता भी रहे फिर भी तुम्हें वो कभी नहीं मिलेगा। वॉल्टर फिर Gus को उसके ऑप्शंस बताता है। वो बोलता है अगर तुम मुझे यही मार दोगे तो भी काम चल सकता है, पर फिर तुम्हें और एक केमिस्ट ढूंढना पड़ेगा और उस पर ट्रस्ट करने के लिए तुम्हें बहुत सारी मेहनत लगेगी। उसको ढूंढने में ही तुम्हें पाँच छः महीने लग जाएंगे और इतना वक्त अगर तुम ऑपरेशन को बंद रखोगे तो तुम्हारा बहुत सारा नुकसान होगा। और सेकंड ऑप्शन ये है कि हम सब ये भूल जाएंगे, जेसी को तुम भी जाने दोगे और मैं तुम्हारे लिए कुक करता रहूँगा और हमारी रिलेशनशिप सालों तक चल सकती है। Gus को सेकंड ऑप्शन अच्छा लगता है और वो बोलता है कि तुम्हें पार्टनर की ज़रूरत पड़ेगी। इस बार वो उसका पार्टनर चूज़ करने वाला होता है। जब वॉल्टर फिर अपने लैब पर पहुंचता है तो उसे दिखता है कि वहाँ गेल आया हुआ होता है। गेल से वो हाथ मिलाता है और फिर वो कुकिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। नेक्स्ट हमें दिखता है कि Gus का जो वेयर हाउस होता है उसे कुछ लोगों ने हाईजैक किया हुआ होता है तो इसलिए माइक वहाँ जाता है। माइक वहाँ जाकर सब लोगों को मार देता है। वहाँ हमें चाव दिखता है। चाव माइक का आदमी होता है। ये सब फिर माइक Gus को जाकर रिपोर्ट करता है। माइक बोलता है कि वो कार्टेल के आदमी थे और हमारे केमिकल्स चुराने के लिए वो यहाँ आए थे। Gus माइक से पूछता है कि पिंकमैन क्या क्या हुआ, यानी कि जेसी का क्या हुआ। वॉल्टर बोलता है कि मैं इसे ढूंढ रहा हूँ। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि वॉल्टर और गेल दोनों अच्छे से कुक कर रहे होते हैं। पिछली बार गेल ने गलती की थी, इसलिए उसे निकाल दिया था, ऐसा गेल को लग रहा होता है। तो इसलिए अब वो वॉल्टर को बोलता है कि पिछली बार जो भी गलती हुई थी वो मैं फिर से नहीं करूँगा, तुम जैसा बोलोगे मैं वैसा ही काम करूँगा। नेक्स्ट सीन में हमें गेल का अटपटा सा घर दिखाया गया है। गेल कुकिंग वगैरह कर रहा होता है, एंजॉय कर रहा होता है। Gus वहाँ आता है, फिर Gus उसे बोलता है कि वॉल्टर जो है उसकी तबीयत ख़राब है, वो कैंसर से मर सकता है, तो इसलिए मुझे तुमसे बहुत ही उम्मीदें हैं, यानी कि वो उसे सीख लेने के लिए बोल रहा होता है। Gus उसे बोलता है कि तुम्हें कितना टाइम लगेगा अच्छे से यह सब सीख लेने के लिए। गेल बोलता है कि सात आठ कुक्स तो मुझे लग जाएंगी मुझे पूरा मेथड जान लेने के लिए। Gus फिर स्टॉप नहीं होता और उसे इंटिमिडेट करता रहता है। वो उसे बोलता है कि तुम्हें कम से कम कुक्स में यह सब सीख लेना है। फिर वो दोनों सिर्फ एक कुक में एग्रीमेंट फाइनल करते हैं, यानी कि अब वॉल्टर के पास सिर्फ एक ही कुक का टाइम है और फिर Gus उसे मार देगा। फिर नेक्स्ट दिन वॉल्टर और गेल जब कुकिंग कर रहे होते हैं तो गेल बहुत सारे क्वेश्चंस पूछता है। वॉल्टर को यहाँ ज़रा शक चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि सॉल के पास माइक आया हुआ होता है, उसे जेसी का पता पूछता है। सॉल बोलता है कि मैं तुम्हें नहीं दे सकता, अगर मैंने तुम्हें ये दे दिया तो तुम्हारा मुझसे ट्रस्ट उड़ जाएगा और तुम्हें लगेगा कि मैं तुम्हारा पता भी किसी को दे दूंगा। मैं अटर्नी क्लाइंट प्रिविलेज के अनुसार मैं किसी को भी ये नहीं दे सकता। फिर माइक उसे धमकी देता है कि मैं तुम्हें डेजर्ट में गाड़ दूंगा। फिर सॉल को एक लीगल ट्रबल में भी नहीं आना होता तो वो बोलता है कि मेरे डेस्क पर एक नोटबुक में मैंने पता लिखा है, मैं अगर यहाँ से चला जाऊँ तो मुझे नहीं पता कि तुमने वो देखा या नहीं, और वो वहाँ से चला जाता है। माइक को वो पता मिल जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि सॉल वॉल्टर को लेज़र टैग दिखाने आया हुआ होता है, पर ये एक कवर होता है, यहाँ एक्चुअल में जेसी छुपा होता है। जेसी वॉल्टर से पूछता है कि क्या सब ठीक चल रहा है। वॉल्टर बोलता है कि जब तक मैं कुक कर रहा हूँ तभी तक मैं सेफ हूँ, पर उन्होंने गेल को कॉन्ट्रैक्ट दिया है कि वो सब सीख ले, तो जब तक गेल सब सीख नहीं जाता, गेल को कॉन्फिडेंस नहीं आता, तब तक मैं ज़िंदा हूँ। वो जेसी को उसका पता ढूंढने के लिए बोलता है। अब वो गेल को मारना चाहता है क्योंकि गेल को अगर सब पता चल गया तो उसकी नीड Gus को नहीं रहेगी। जेसी बोलता है कि क्या दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। वो बोलता है कि तुम प्रोटेक्टिव कस्टडी में जा सकते हो, पुलिस के पास जा सकते हो, पर वॉल्टर फर्म होता है कि कुकिंग स्टॉप नहीं हो सकती, उसे कंटिन्यू कुक करना ही है। रात में वॉल्टर अपने घर में होता है और अपने बच्ची से खेल रहा होता है।
तभी उसे जेसी का फ़ोन आ जाता है और वो उसे एड्रेस बता देता है। फिर वॉल्टर निकलता है, अब वो गेल को मारने के लिए जा रहा होता है, पर उसके घर के बाहर ही माइक और विक्टर आ जाते हैं। वो उसे गाड़ी में बैठने के लिए बोलते हैं, उसे फिर वो लॉन्ड्री पर लेकर जाते हैं। अब वो उसे मारने वाले होते हैं। वॉल्टर को पता चल जाता है और वो बोलता है कि तुम्हें ये करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं अगर Gus से बात कर सकूँ तो मैं उसे समझा सकता हूँ, मैं फ्री में कुक कर सकता हूँ, पर माइक मान नहीं रहा होता। फिर वॉल्टर उसे बोलता है कि मैं जेसी कहाँ है वो जानता हूँ, मैं जेसी को यहाँ बुलवा सकता हूँ, मुझे सिर्फ उसे कॉल करने दो। फिर माइक मान जाता है और माइक उसे कॉल करने के लिए परमिशन दे देता है। वॉल्टर फिर उसे कॉल कर कर बोलता है कि अब मैं ये काम नहीं कर सकता, तुम गेल के अपार्टमेंट से नियर हो तो तुम्हें ही ये काम करना पड़ेगा, यानी कि अब जेसी को गेल को मार देना है। माइक फिर उससे फ़ोन छीन लेता है और वॉल्टर गेल का पता उसे बोलता है कि अब तुम मुझे नहीं मार सकते, अब Gus को मेरी ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि गेल अब मर जाएगा। फिर गेल के अपार्टमेंट में जेसी पहुंच जाता है, नॉक करता है। गेल जब दरवाज़ा खोलता है तो गेल को बिलीव नहीं होता कि अब वो उसका एंड है। जेसी के हाथ थरथरा रहे होते हैं, फिर भी वो उसे मार देता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।